क्या आपको पता है गाइस PUBG Mobile Lite में नया सिक्योरिटी सिस्टम आया हुआ है, जिसकी वजह से अभी के टाइम पे जो आईडीज है ना वो 20-20 साल के लिए बैन हो रही है, जैसा कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो आप सभी लोगों के लिए मैं एक वार्निंग देना चाहता हूं इस वाली वीडियो में, तो बस आप लोग वीडियो को देखते रहिएगा। आपको अपनी आईडी कैसे सेफ रखनी है ये भी मैं आपको टिप्स के थ्रू बताऊंगा इस वाली वीडियो में। साथ ही साथ गाइस एक और टॉपिक को कवर करने वाले हैं इस वाली वीडियो में। जैसा कि आपको मालूम है PUBG Mobile Lite के हैशटैग को ट्रेंड कराने के लिए आ, हम लोगों ने एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया था जिसमें दस हजार प्लस फॉलोअर हो भी चुके थे। आप लोगों के माइंड में एक क्वेश्चन ये जरूर आ रहा होगा कि आखिर उस व्हाट्सएप ग्रुप का हुआ क्या, क्या PUBG Mobile Lite ट्रेंड नहीं हुआ या फिर आगे चल के क्या होगा। इस टॉपिक पर भी हम लोग डिटेल्स में बात करेंगे इस वीडियो में। तो आप सभी लोग से एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को आप लोग एंड तक वॉच करते रहिएगा सारी चीजें जानने के लिए। तो वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा। इस वीडियो का लाइक एम है सिर्फ एक हजार लाइक का, सभी के सभी भाई लोग लाइक कर दीजिए। चैनल पर जो भी भाई नए हैं सब्सक्राइब मार दीजिएगा गाइस। साथ ही साथ guys PUBG Mobile Lite players के लिए ना एक खुशखबरी आप लोग मान सकते हो। जैसा कि आपको मालूम है PUBG Mobile Lite का जो बीसी का प्राइस था वो हाई हो चुका था, अभी भी हाई चल रहा है। लेकिन गाइस मैं आपको एक ट्रिक बताता हूं ना, जिस ट्रिक को फॉलो करके आप सभी लोग बहुत ही कम प्राइस में बहुत ही ज्यादा बीसी को ले सकते हो। तो गाइस आपको क्या करना है, PUBG Mobile Lite आईडी को ओपन कर लेना है और अपने आईडी को चेक करना है ना डेली स्पेशल बंडल में आपको कितना बीसी शो हो रहा है। अगर आपके बंडल में ना सौ बीसी का ऑप्शन है तो गाइज आप लोग माला माल हो सकते हो, बहुत ही चीप प्राइस में आपको बीसी मिल सकती है। आपको करना क्या है ना, PUBG Mobile Lite में अभी के टाइम पे दस ग्यारह दिन डेली स्पेशल बंडल रहने वाला है। तो गाइज आपको सिर्फ एक सौ अंठानवे रुपए में एक हजार बीसी मिल सकती है, डेली डेली सौ सौ बीसी कर करके। लिस्ट में आपको पूरा स्क्रीन पे दिखा दे रहा हूं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं डेली स्पेशल बंडल को परचेस करवाने में तो आप लोगों को इस व्हाट्सअप नंबर को सबसे पहले अपने फोन में सेव कर लेना है। इस नंबर को अपने फोन में सेव कर लेना और व्हाट्सअप पर जाकर हाई मैसेज करना कि मुझे डेली स्पेशल बंडल परचेस करवाना है PUBG Mobile Lite में। लॉगिन आईडी पासवर्ड आपको लगेगी फेसबुक या वीके की। उसके बाद आपको पेमेंट करना होगा, ये प्रोसेस है। उसके बाद बंडल परचेस करके आपको डेली डेली सौ सौ बीसी दिया जाएगा। तो ये प्रोसेस है। तो आपको इंटरेस्टेड है तो आप मैसेज कर सकते हैं व्हाट्सएप पर, डेली स्पेशल बंडल परचेज करवा सकते हैं। पहली बार ऐसा लूट ऑफर आया है, मिस मत करना कोई भी। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं इस ग्रुप के बारे में जिसको बनाया गया था PUBG Mobile Lite के हैशटैग को ट्रेंड कराने के लिए, लोगों को इकट्ठा किया गया था। तो गाइज इस ग्रुप का हुआ क्या या फिर अभी क्या हो रहा है, तो गाइज मैं आप लोगों को बता दूं ये ग्रुप अभी किसी भी काम का नहीं रहा है। जिन जिन लोगों ने इसे फॉलो किया है फटाक से जाकर अनफॉलो मार सकते हो आप लोग, कोई भी दिक्कत नहीं है। जिस चीज़ के लिए इस ग्रुप को बनाया गया था वो चीज़ ट्रेंड तो हो नहीं पाई, तो ग्रुप किस काम का गाइज, जाओ अनफॉलो मार दो। बाकी गाइज एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, PUBG Mobile Lite को इंडियन वर्जन में लाने के लिए इतना काफ़ी नहीं है। अभी हम लोग आ, आगे चल के कुछ और भी प्लानिंग करेंगे, जो लेटेस्ट अपडेट आएगी तो मैं आपको बताऊंगा। बाकी ये जो फिलहाल में जो प्लानिंग चल रही थी वो तो कैंसिल हो चुकी है। अब दूसरी प्लानिंग हम लोग बनाएंगे, अगर वो प्लानिंग बनाएंगे तो आप लोगों को भी बताएंगे। तो बने रहिएगा चैनल पे, सभी यूट्यूबर्स लोगों के चैनल पे, हमारे चैनल पे।
तो गाइज अब बात कर लेते हैं आप लोग ना अपनी आईडी कैसे बचा सकते हैं, क्योंकि अभी के टाइम पे ना PUBG Mobile Lite के अंदर आईडीज़ बैन पे बैन हो रही है, 10 ईयर बैन, 20 ईयर बैन, किसी का 1 मंथ के लिए बैन, मतलब बैन पे बैन मिल रहा है। और वो किन लोगों को मिल रहा है, जो लोग चीटिंग वगैरह को हल्का फुल्का भी यूज कर रहे हैं। किसी को तो तुरंत बैन आ जा रहा है, किसी को कुछ खेलने के बाद आ रहा है। तो गाइज मैं आपको बस यही कहना चाहूँगा ना, PUBG Mobile Lite के अंदर अभी के टाइम पे सिक्योरिटी हाई हो रखी है और आगे चल के और भी ज़्यादा हाई हो सकती है। तो गाइज आप लोगों को मैं बस यही कहना चाहूँगा भाई, चीटिंग वगैरह को यूज करने से कोई भी फ़ायदा नहीं है। आप लोग को चीटिंग यूज नहीं करना चाहिए। अगर आप करते हैं तो भाई इस तरह से आपकी आईडी बैन अगर हो जाती है तो भाई आपके मेहनत पे पानी फिर जाएगा। जितनी आईडी आप लोगों ने बनाई है 1-2 साल मेहनत करके, वो पे पानी फिर जाएगा। तो गाइज अगर एक महीने के लिए आईडी बैन होती है तब तो गाइज चलता है, लेकिन आप लोग सोचो अगर आपकी आईडी पे 10 ईयर बैन आ जाए इस छोटी मोटे चीटिंग को यूज करने के बाद, तो क्या आपका फील होगा। तो गाइज अभी के टाइम पे एंटी चीट वगैरह ऑन हो रखा है। आप PUBG Mobile Lite के ग्लोबल वर्जन जो हम लोग खेलते हैं उसके आप लोग कस्टमर सर्विस में जाकर भी देखेंगे ना तो कुछ का, काफ़ी सारी नई नई चीज़ें वहाँ पर हमें देखने को मिली हैं जो कि रिलेट करती है एंटी चीट सिस्टम से। तो गाइज अभी के टाइम पे आप लोग फुल सेफ गेम खेलिएगा, क्योंकि अभी के टाइम पे चीटर्स भी थोड़ा बहुत कम हो गए हैं। जैसे 0.27.0 अपडेट आया था ना, उसके 1-2 दिन बाद जितने ज़्यादा चीटर देखने को मिल रहे थे, अभी उतना चीटर आपको देखने को नहीं मिलेंगे। इस चीज़ को आप लोग गेम के अंदर नोटिस जरूर कर लीजिएगा। बाकी इस वीडियो में इतना ही चीज़ आपको बताना था। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और अगर आपने हमें, हमें मेरे पर्सनल व्हाट्सअप चैनल को फॉलो नहीं किया है तो व्हाट्सअप तो आप चलाते ही होंगे, व्हाट्सअप चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग मेरे व्हाट्सअप चैनल को फॉलो कर सकते हो। बाकी मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।